आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question दिया है अनु किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके उत्पादन की लागत से 25 प्रतिशत अधिक निश्चित करती है। यदि उस उत्पादन की लागत 20 प्रतिशत बढ़ जाती है और वह विक्रय मूल्य 10 प्रतिशत बढ़ा देती है तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? दशमलव के एक स्थान तक शुद्ध हमें निकालना है। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले लागत मूल्य क्या दिया है हमें नहीं पता, तो मान लेते हैं लागत मूल्य, और यहाँ पे क्या दिया है विक्रय मूल्य। तो लागत मूल्य क्या हमने मान लेते हैं कि हाँ माना हमने सौ रुपये लागत मूल्य था, पच्चीस प्रतिशत अधिक निश्चित करती है तो पच्चीस प्रतिशत यानी कितना एक सौ पच्चीस, क्योंकि सौ का पच्चीस प्रतिशत ज़्यादा यानी एक सौ पच्चीस विक्रय मूल्य निश्चित करती है। अब उसने क्या बोला, यदि उसकी उत्पादन लागत बीस प्रतिशत बढ़ जाती है, यानी जो हंड्रेड हमने लागत मूल्य माना है वो कितना बढ़ जाता है, प्लस का बीस प्रतिशत, यानी धनात्मक में दस प्रतिशत बढ़ जाता है, बीस प्रतिशत सॉरी, तो कितना हो जाता है, ये हो जाता है एक सौ बीस, क्योंकि सौ का बीस प्रतिशत बीस होता है और सौ का बीस प्रतिशत अगर बीस बढ़ाएंगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। उसके आगे उसने बोला है वह उसका विक्रय मूल्य दस प्रतिशत बढ़ा देती है, तो विक्रय मूल्य जो एक सौ पच्चीस आया था हमारा वो दस प्रतिशत बढ़ा देता है तो प्लस दस प्रतिशत, तो एक सौ पच्चीस का दस प्रतिशत अगर हम बढ़ाएंगे तो ये होगा बारह पॉइंट पाँच, तो एक सौ पच्चीस में बारह पॉइंट पाँच जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, यानी अब लागत मूल्य एक सौ बीस है और उसका विक्रय मूल्य कितना हो गया एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच। तो अब लाभ कितना होगा, तो लाभ निकाल लेते हैं यहाँ से, तो लाभ प्रतिशत बराबर विक्रय मूल्य है एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच, उसमें से घटाएंगे एक सौ बीस जो कि क्रय मूल्य है, और लाभ हमेशा क्रय मूल्य के ऊपर गणना की जाती है तो बटे एक सौ बीस और गुणा प्रतिशत के लिए हंड्रेड। इसको माइनस करेंगे हम तो ये कितना बचेगा, ये बचेगा हमारे पास सत्रह पॉइंट पाँच, इसके डिवाइड में एक सौ बीस ऐसा का ऐसे ही और गुणा हंड्रेड। यहाँ से हमने ये पॉइंट हटाया और दस बढ़ाया, दो जीरो से हमने दो जीरो हटा दी तो ये कितना हो गया, ये हो गया एक सौ पिचहत्तर बटे बारह। इसका डिवाइड करेंगे तो बारह एकम बारह, पाँच बचा बारह चौक अड़तालीस, यानी चौदह पॉइंट में कुछ आएगा तो ऑप्शन के थ्रू जाएंगे तो चौदह पॉइंट छः ऑप्शन में दे रखा है, यानी कि चौदह पॉइंट छः प्रतिशत का क्या होगा, हमें लाभ होगा। तो पूरी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, चौदह पॉइंट छः हमारा राइट आंसर होगा। ऑप्शन, ऑप्शन के हिसाब से option D is right answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।